प्यारी मित्रों, नमस्कार। उश्व ने एक प्रवचन में जिक्र किया है उस गणितग्य का जिसने ओसत का सिध्धान्त खोजा था। प्रिंस्पल आफ एवरेज। बड़ी खुशी से भरा हुआ। जब कोई व्यक्ति कोई नई चीज का विश्कार करता है तो उसकी उमंग उत्साय आसमान चूती है। गया मिल गया उसने का लेकिन कपड़ क्यों नहीं पहने आपने तब उस ख्याला आया कि अरे वो बात्रूम से सीधा नग नहीं बाहर आ गया होश ही नहीं रहा इतनी खुशी इतनी खुशी थी ठीक ऐसे ये एवरेज का सिध्धान्त खोजनेवाले गणति तिग उसने अप वो इजात की है, हम सब उस्व मनाते हैं, नदी किनारी चलते हैं, पिकनिक मनाते हैं, तो अपने पूरे परिवार को ले के वो गया, वहाँ जब नदी को क्रास करना था, तो उसका रुको मैं गनित के सद्धान से देखता हूं, नदी की गहराई कितनी है, और हम सब के पूरे परिवार की उचाही कितनी है, एवरेज उसने निकाला, नदी को 5-6 जगहे पर उसने देखा कितनी कितनी गहरी है, डंडे से नापा, वहाँ रेत के मैदान पर उसने अपनी अंगली से गुणा भाग किया लिखके, कि एवरेज गहराई कितनी है नदी की, और फिर अपने ब उसने का हम सब लोग नदी कराज कर जाएंगे, मेरा गणित ये कहता है, अब गणित तो गणित है, उसे ये ख्याल ही नहीं आया, कि हो सकता है कि एवरेज में ये वाली बात फिटना होती हो, जिनका mathematical mind है, गणित की द्रश्टी से सोचते हैं, वो बस figures में, data में सोचते हैं, और कई वार बिलकुल wrong conclusion, गलित निशकर्स पे पहुँच जाते हैं, उधारन के लिए, मालो हम 25 लोग यहां हैं, सब की उचाई निकालें, इतने foot, इतने inch, और उसका average निकालें, जो figure आएगा, ये हो सकता है कि उस उचाई का एक भी व्यक्तिया ना हो, हम सब की उम्र अगर count करें, 25 लोगों की, उसको जोड़ दें, exactly कितने साल, कितने हफते, कितने दिन, कितने घंटे, कितने मिनिट, उपर उसका average निकालें, 25 से भाग दे के, पता चला कि ये average उम्र जो है, वो 40 साल, 3 महिने, 2 दिन, 8 घंटे, 6 मिनिट, 12 सेकंड है, अब ये सं हो है, कि इस उम्र का एक भी आदमी आना हो, कहने मैंसा लग रहा है, कि हमने एक ग्रूप की average निकाल ली, तो सभी लोगों पे लागू हो रही होगी, और हो सकता है, एक भी व्यक्ति पर लागू ना हो, तो उस गंटे के सांथ भी कुछ ऐसा ही हुआ, वो आगे-ागे चल र दिया है, पतनी के नारे बैठी देख रही है, अचानक वो चलाई की रुको, जहां तुम कमर कमर तखो, वहां वो छोटा बच्चा तो डूबने की काकार पर आ गया, उसके नाग तक पानी आ गया है, गणि तक गनक ऐसा हो जी नहीं सकता, गणित में बूल चुक नहीं हो सक ते, वह बच्चा बहने लगा, पानी के तेज प्रवाय में, गणि तक निकल के बाहर भाग के आया, उसने वहां रेत के तट पर जो गुणा भाग किया था, उसने फिर से चेक किया, कहीं कोई गलती तो नहीं हो गई, यह लड़का बह कैसे रहा है, उसने लड़के की जान, बचाने की फिकर छोड़ी, पत्नी ने अपने बच्चे को पकड़ा दोड़ के, बचाया किसी प्रकार, बामुश्किल बच पाया, डूपते डूपते, गणि तक निकल कि नहीं, मेरे मैथमेटिक्स में कोई बुल चूक नहीं है, इस लड़के में कुछ गलती होगी, ऐसी ह हमारी बुद्धी है, विशेशकर जो पुरुष्चित है, मेल माइंड, जिसमें तर्क, वितर्क, गुणा भाग, विज्ञान, सोच विचार, चिंतनमनन, बाद विवाद, तर्क, वितर्क, इत्यादी रहते हैं, जिसको हम कहते हैं, ब्रेन के लेफ्ट हैमिस्फियर के फंक जहां हिर्दय प्रमोख है, दिल की भावनाय प्रमोख है, वहां प्रेम, इसने, मैत्री, भाईचारा, शान्ती, प्रीती, ये ज़्यादा प्रमोख हैं, वहां तर्क वितर्क नहीं हैं, गुणा भाग नहीं हैं, ओशो कहते हैं, यह एवरेज वाले कहानी सुनाकर, कि आज तक जो संस्कृती और सब्विता विक्सित हुई है, सारी प्रत्वी पर, वो पुर्षों के द्वारा विक्सित हुई है, आधे दिमाग का उप्यो उसमें किया गया है, सेस आधे को छोड़ ही दिया गया है, लेफ्ट ब्रेन जो है, उचिंतनवनन वाला, गुणा भाग वा है, और इसलिए हम दाहिने हाथ को राइट हेंड कहते हैं, ये सही हाथ है, दूसरा लेफ्ट वाला गलत है, इसका मतलब, उसको हम कहते हैं वामपंथी, लेफ्टिस्ट, निंदात्मक दरश्टी से, अलोचनात्मक दरश्टी से, भरमात्माने, इस्त्री और पुरुस, दोन फेमिनाइन, मेसकुलाइन, चिंतनमनन, भावना, दोनों को बराबर बनाया है, लेकिन संस्कृती के विकाश में केवल गनित, केवल तर्क वितर्क यही काम आया है, ऐसा समझें कि हमारी संस्कृती अधूरी संस्कृती है, पुरुषों की संस्कृती है, और इसका जो अंति महायुद्ध विश्व्युद्ध तर्क वितर्क पर गर चले गणित पर चले तो अंत में यही होगा दूसरे पक्ष को हमने बिलकुल इग्नोर कर दिया है उसको मौका ही नहीं दिया औसर नहीं दिया उभरने का पनपने का और चूंकि वह कौमल है नाजुक है वह आसानी से द दिल और दिमाग में दिमाग को बहुत महत्व दे दिया दिल को बिलकुल हमने पीछे छोड़ दिया भावनाओ की नहीं हम नहीं सुनते तर्क की सुनते हैं लेकिन याद रखना तुम तर्क चलाओ चयाय तलवार चलाओ दोनों में एक सामन जस्ष है और तर्क धीरे दीरे पहुंच जाएगा अगर आज तुम किसी से बहस कर रहे हो मतमतांतर हो गया है अगर तुमने अपना रास्ता नहीं बदला इसी प्रणाली पर चलते चले गए तो जल्दी ही तलवारें निकलाएंगी बंदू के निकलाएंगी किस मुकद में चलने लगेंगे लाठियां होता नहीं अंत में तलवारें चलानी पड़ेंगी गुंडगर्दी करनी पड़ेंगी उसके बिना कुछ सिद्ध नहीं होता मेरे एक मित्र वकीलें उबता रहे थे आज हमारे देश में कोई 10 करोड मुकद में चल रहे हैं 10 करोड यदि एक परिवार में 5-6 लोग रहते हैं और यह केस मुकद में से प्रभावित होते हैं तो समझो कि 60-50-60 करोड लोग लगभग आधी आवाधी नियाए के लिए तरस रही है कब मिलेगा यह नहीं आए जमीन जायदात के मुकद में कभी अंत नहीं आने वाला 20-25-25-25 साल 50-50 साल हो गए मुकद में चलते चलते जन्होंने केस किया था वो मर जाते हैं उनकी अगली पीड़ी लड़ने लगती है वो बकील वो नियाए अधीस वो मर जाते हैं कोई औरा जाते हैं उनकी जग़ा वो केस देखने लगते हैं कोट से फैसला मिलना बहुत मुश्किल है वहाँ तो डेट पर डेट मिलती जाएंगी फैसला या तो कुंडगर्दी से होगा मार काट से होगा या समझोता धन पैसे के लेन देन से होगा नियाए लगा कोई फैसला निंग कर पाती चार लोग खड़ें चारों के पास पसियत है परदादा की अब परदादा कपके जा चुके दुनिया से कैसे पता लगाओगी किस की सही किस की गलत तो नियाएदी इस अगली डेट दे देता है उसका कुल सोच है यह कि मैं यहां से ट्रांसफर हो जाओंगा दो-तिन साल के अंदर फिर कोई आएगा वो देखेगा पुष्ट पॉन करता जाता करता जाता करता जाता फिर नया जह जा जाता है वह भी वह ही सोचता है कि मैं नहीं होता अंत में हिंसा से ही तै होगा क्या ऐसा नहीं हो सकता कि हम एक नए प्रकार की सब्विता और संस्कृति को जनम दें जो चिंतन, मनन, तर्क, वितर्क, सोच, विचार, मत, मत, आंतर पर आधारितना हो जो भावनात्मक हो, स्रजनशील हो, प्रेम से ओत्परोथ हो, निश्चित्रूप से ऐसी संस्कृति को इस्त्रियां जनम दे सकती है वहाँ उस एवरेज खोजने वाले गणतग के बच्चे को भी इस्त्री न बचाया था और मैं आपसे कहता हूँ, आज पूरी मनुष्चता के डूबने की नौबत आ गई है अगर महिलाएं अपना उत्तरदायत तो समझती है आज तक उन्होंने कंट्रिब्यूशन नहीं दिया है सब्विता के विकास में अब आगे आकर अगर उन्होंने नहीं दिया तो पुरुशों द्वारा विक्सित हुई है संस्कृती अपने फाइनल कंक्लूजन पर आ चुकी है ग्लोबल सुइसाइड जागतिक आत्मगात मिस्त्रियों से निवेदन करता हूँ प्रभू ने आपको कुछ दूसरे सद्गुन दिये हैं जो पुरुश के पास नहीं है ठीक है आप गनित में पीछे हो सकती है साइंस में पीछे हो सकती है युद्ध में पीछे हो सकती है अच्छा ही है पीछे है आपके पास एक और भहमूल समता है हर्दिकता की कौमलता की नाजुकता की भावनात्मकता की विकास के नाम पर महाविनास की कगार पर पहुँच गई है